हेलो स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और हम आज का अपना लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए, अब तक जो लेंस के बारे में हमने सीखा था, तो लेंस के बारे में मैंने हमेशा बार-बार आपको बोला है कि एक फार्मूला हमें याद रखना है कि N object upon V minus N observer upon U and and so on. फिर उसके बाद मैंने ये भी दिखाया था कि जो फर्स्ट फोकस और सेकंड फोकस होते हैं वो लेंस के लेफ्ट और राइट में होते हैं, दोनों एक साइड में कभी नहीं होते। फिर आपको ये भी बताया था कि फर्स्ट फोकस का कोऑर्डिनेट और सेकंड फोकस के कोऑर्डिनेट का जो रेशियो होता है वो लेंस के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर डिपेंड नहीं करता। N object upon F one plus N observer upon F, इन दोनों का समेशन क्या रहता है, जीरो। ठीक, फिर पिछले क्लास में हमने वन अपॉन एफ जब किसी लेंस के किस किसी भी लेंस के वो कॉन्वेक्स हो सकता है, कॉन्केव हो सकता है, क्यू कॉन्वेक्स हो सकता है, कॉन्केव कॉन्वेक्स हो सकता है, किसी भी टाइप का लेंस हो सकता है। और वो जब लेंस जब किसी एक मीडियम में रखा होता है, जैसे मान लीजिए मैं एक डायग्राम बना देता हूँ, ये डायग्राम है, और जब वो किसी एक मीडियम में रखा रहता है, मतलब हमें 90% जो डील करना है वो उन केसेस से डील करना है जिनमें दोनों साइड में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम होगा। तो चलिए इन्हीं की बात करते हैं। तो इस वाले केस में मैं आपको बताया था कि इसके जो सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट होगा वन अपॉन एफ, उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है mu L upon mu S minus one and one upon R one minus one upon R two. और one upon R one, R one उस सरफेस के सेंटर ऑफ कर्वेचर का कोऑर्डिनेट था जिस पर रे पहले इंसिडेंट हुई, और are to उस सरफेस के सेंटर ऑफ कर्वेचर का कोऑर्डिनेट था जिस पर रे बाद में इंसिडेंट हुई। तो अगर रे इधर से इंसिडेंट आती है तो इस सरफेस का सेंटर ऑफ कर्वेचर का कोऑर्डिनेट हो जाएगा आर वन और इस सरफेस के सेंटर ऑफ कर्वेचर का कोऑर्डिनेट हो जाएगा are to. और इसको हमने एक नाम दिया था लेंस मेकर फॉर्मूला, और इसके बेसिस पर हमने कुछ क्वेश्चन किए थे। एक दो क्वेश्चन मैं आपको फिर से और करके दिखाता हूँ। क्वेश्चन ये है कि एक इक्वी इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है, एक इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो है लेट से थ्री बाई टू, और इसकी जो फोकल लेंथ है वो है ट्वेंटी सेंटीमीटर इन एयर। तो आपको इसके बारे में दो क्वेश्चन फाइंड करना है। पहला क्वेश्चन, ये इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है, सवाल में दिया गया है, इक्वी कॉन्वेक्स लेंस है, सवाल में दिया गया है। अब इसके बारे में हमें जब फोकल लेंथ दी गई है इन एयर ट्वेंटी सेंटीमीटर, हमसे पूछा गया है पहला radius of the surfaces, radius of surfaces, और दूसरा focal length in water, focal length in water. देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है। और वाटर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो क्वेश्चन ब्रैकेट में लिख देते हैं, that is four by three. आप सब लोग ट्राई करें इसको।
ठीक है, तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन मेंस में पूछ लेते हैं, एडवांस वाले नहीं पूछते क्योंकि बहुत आसान क्वेश्चन है, तो मेंस वाले ऐसा पूछ लेते हैं। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। तो आप ऐसे समझो बेटा कि पहला लिखते हैं कि वन अपॉन एफ का जो फॉर्मूला होता है वो होता है mu lens upon mu surrounding minus one and one upon R one minus one upon R two. ठीक, पहले केस में दो मतलब जो गिवन है 20 सेंटीमीटर वो एयर में गिवन है, मतलब सराउंडिंग का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो है 1। और आप ये मान लें कि रे इधर से इंसिडेंट हो रही है, रे इधर से इंसिडेंट हो रही है, तो इस सरफेस का जो सेंटर ऑफ कर्वेचर का कोऑर्डिनेट होगा वो पॉजिटिव लिया जाएगा और इस सरफेस के सेंटर ऑफ कर्वेचर का कोऑर्डिनेट नेगेटिव लिया जाएगा, क्योंकि इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इस साइड में आएगा सरफेस 1 का, और सरफेस 2 का सेंटर ऑफ कर्वेचर जो होगा वो इस साइड में आएगा। That is negative x, that is positive x and that is origin optical centre. तो यहाँ पे हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये आया one by twenty that equal to mu L that is three by two minus one. दोनों के रेडियस को मान लेते हैं कि रेडियस का जो मैग्नीट्यूड है वो है मॉड are, तो इसका जो कोऑर्डिनेट लिखा जाएगा आर वन के लिए वो जाएगा प्लस मॉड ऑफ are, और are to के लिए जो कोऑर्डिनेट लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा one upon minus mod of R. अगर आपको इसे सॉल्व करना है तो ये आएगा one by twenty equal to one by two into two by mod of R. तो मॉड ऑफ are का जो यहाँ से वैल्यू आया वो आया 20 सेंटीमीटर। तो हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया कि मॉड ऑफ are जो होगा वो क्या होगा, 20 सेंटीमीटर। अब हमारे दूसरे क्वेश्चन का आंसर भी निकालते हैं कि इसकी फोकल लेंथ चाहिए वाटर में कितनी होगी। तो देखिए, तो पहला लिखा जाएगा कि one upon twenty that equal to mu of lens that is three by two minus one into यहाँ one upon R one minus one upon R two. दूसरा हम लिखेंगे कि उसने पूछा है वाटर में उसी का, तो हम लिखेंगे one upon F equal to lens का refracted three by two, water का four by three minus one into one upon R one minus one upon R two. अब इन दोनों में डिवाइड लगा दो। जब आप इन दोनों में डिवाइड लगाओगे तो क्या आएगा, ये आएगा एफ अपॉन ट्वेंटी, ऊपर वहां बचेगा वन बाई टू अपॉन यहाँ क्या बचेगा, देखिए ऊपर जाएगा थ्री, नीचे बचेगा फोर, तो ये आएगा nine by eight, nine by eight minus one करेंगे तो ये आएगा वन बाई एट, और ये सब आपस में कट जाएगा। तो ये वन बाई एट, एट ऊपर आएगा, टू नीचे आएगा, ये आएगा फोर, तो जो एफ का वैल्यू आएगा वो आएगा आपका एट्टी सेंटीमीटर। ठीक, तो ये लिख लीजिए आप।
तो इस तरह से हम इसके क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, ठीक। अब मैं आपको बता देता हूँ फोकल प्लेन, फोकल प्लेन के बारे में। यहाँ पर भी हम फोकल प्लेन की बात करते हैं। जिस तरह से हम लोग कॉनकेव और कॉन्वेक्स में लेंस, कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर में फोकल लेंथ की बात करते थे, सॉरी फोकल प्लेन की बात करते थे, सिमिलरली यहाँ भी हम फोकल प्लेन की बात करते हैं। कैसे, देखिए बताते हैं। अब आप ऐसे देखो बेटा, जैसे मान लीजिए आपका कन्वर्जिंग लेंस है, मैं पहले कन्वर्जिंग लेंस के लिए फोकल प्लेन बनाता हूँ। ये कन्वर्जिंग लेंस है, ये कन्वर्जिंग लेंस का सिंबल है इस तरह से, और ये है इसका प्रिंसिपल एक्सिस। आप जानते हैं कि जो रे यहाँ से आएँगी, इस डायरेक्शन से जो आएँगी वो यहाँ कट करेंगी, तो ये पॉइंट होगा इसका सेकंड फोकस। तो सेकंड फोकस से जाने वाला प्लेन जो होता है, सेकंड फोकस से पास होने वाला प्लेन जो प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर होता है, तो ये कौन है? Plane passing through, plane passing through second focus and perpendicular to principal axis. मतलब इसका जो सरफेस है वो प्रिंसिपल एक्सिस के क्या है, परपेंडिकुलर, इसको बोलते हैं फोकल प्लेन। अब जब मिरर हमने पढ़े थे तो वहाँ पे हमने क्या देखा था कि जो रेज आपस में पैरेलल होती थी लेकिन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं होती थी, वो फोकल प्लेन में कट करती थी। वो वाली बात यहाँ भी ट्रू है। तो जो रेज आपस में पैरेलल होंगी लेकिन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं होंगी, वो वाली रेज कहाँ कट करती हैं, फोकल प्लेन में कट करती हैं। जैसे, जैसे मान लीजिए ये कुछ रेज हैं, ये कुछ रेज हैं, ये आपस में तो पैरेलल हैं लेकिन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं है। तो ये वाली रे जब आगे बढ़ती है, ये वाली रे जब आगे बढ़ती है, ये वाली रे यहाँ पहुंचेगी, और जब ये वाली रे यहाँ पहुंचेगी तो ये वाली जो रे है यहाँ से रिफ्लेक्ट होके ये यहाँ जाएगी, और ये वाली रे भी जो है रिफ्लेक्ट होके वो यहाँ जाएगी, यहाँ जाएगी। तो इन रे ने जो कट किया वो कहाँ कट किया, फोकल प्लेन में कट किया। और अगर आपका ये एंगल थीटा था तो ये एंगल भी क्या आएगा आपका थीटा। तो ये डिस्टेंस सिमिलरली वहाँ की तरह ये हमारा डिस्टेंस हो जाएगा मॉड एफ, और ये डिस्टेंस हमारा मॉड एफ हो गया, तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा हमारा मॉड एफ इंटू थीटा। और थीटा को हमेशा हम रेडियन में पुट करेंगे, ध्यान रहे क्वेश्चन में थीटा कभी रेडियन में नहीं दिया जाएगा, या फिर मोस्ट ऑफ द केसेस में थीटा डिग्री में दिया जाएगा, क्योंकि हम थीटा की calculation most of the time degree में करते हैं। लेकिन आपको ये याद रहे कि यहाँ पर जब थीटा आपको पुट करना है वो डिग्री में पुट नहीं करना है, थीटा आपको पुट करना है रेडियन में। तो ये जो प्लेन था फोकल प्लेन, ये था कन्वर्जिंग लेंस का। अगर हम डाइवर्जिंग लेंस के बारे में बात करें तो देखिए उसका भी डायग्राम बना देते हैं, जिससे दिमाग में एक पिक्चर बन जाएगी आपके।
सुनो बेटा, अब हम बात करते हैं डाइवर्जिंग लेंस के बारे में। तो देखिए ये मान लेते हैं हमारा डाइवर्जिंग लेंस है। अगेन सेम स्टोरी, इसका जो सेकंड फोकस होगा, इसका जो सेकंड फोकस होगा उसका कन्वर्जिंग का फर्स्ट फोकस यहाँ होता है, इसका कन्वर्जिंग का सेकंड फोकस यहाँ होता है, डाइवर्जिंग का सेकंड फोकस यहाँ होता है। This is the second focus. अब ये यहाँ सेकंड फोकस है इसका, रे इधर से इंसिडेंट हो रही है, रे इधर से इंसिडेंट हो रही है, तो ये कौन होगा आपका, ये वाला पॉइंट आपका सेकंड फोकस, और इधर कहीं होगा फर्स्ट फोकस। हमें फर्स्ट फोकस से कोई मतलब नहीं है। अब मैं कह रहा हूं कि जो रेज हैं वो पहले फोकल प्लेन बना देते हैं, तो ये सेकंड फोकस है and this is the focal plane. अब जो रे हैं वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं है, लेकिन वो आपस में पैरेलल हैं, ठीक। इसका मतलब आप ऐसे समझें कि रे ऐसे आ रही हैं, एक रे ऐसे आ गई, एक रे ऐसे आ गई, एक रे और बना लो भले, एक रे ऐसे आ गई। अब ये रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल तो नहीं है, लेकिन ये रेज आपस में पैरेलल हैं, तो ये रे कहाँ कट करेंगी, ये रे फोकल प्लेन में कट करेंगे। अब देखो पता कैसे करते हैं कि फोकल प्लेन में कहाँ कट करेंगी। मिरर में कैसे पता करते थे, मिरर में हम एक रे कंसीडर करते थे जो पोल पर आकर गिरती थी, और मिरर में वो रे पोल पर थीटा एंगल पर आकर गिरती थी और उसको हम थीटा एंगल पर रिफ्लेक्ट कर देते थे, और वो रिफ्लेक्टेड रे जहां उस फोकल प्लेन को कट करती थी हम बोल देते थे कि सारी रे वहीं आकर कट करेंगी। यहाँ पर ही मैंने वही किया, जो जितनी भी मेरी रे आ रही थी उनमें से मैंने उस रे को पकड़ा जो ऑप्टिकल सेंटर से चलकर आती है, और हम जानते हैं कि ऑप्टिकल सेंटर से आने वाली रे डेविएट नहीं होती, वो सीधे चल के जाती है। तो जो रे ऑप्टिकल सेंटर से चल के आई होगी वो सीधे चल के आई होगी और उसने फोकल प्लेन को यहाँ कट किया, इसका मतलब बाकी सभी रे यहीं आकर कट करेंगी। इसी तरह इस वाले लेंस में अब जो रे फोकल प्लेन से गई है, जो रे ऑप्टिकल सेंटर से गई है, वो तो बिना डेविएशन के सीधे जाएगी, तो इसने फोकल प्लेन को कहाँ कट किया है, यहाँ कट किया है। इसका मतलब जितनी भी रे हैं वो सभी रे आफ्टर रिफ्रैक्शन फोकल प्लेन पर ही कट करेंगे। इसका मतलब डायग्राम इस तरह से बनेगा। ये सब कौन है, रिफ्रैक्टेड रेज। अब ये एंगल मान लेते हैं हम थीटा है, तो ये एंगल भी क्या होगा, थीटा। और यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को बोल देते हैं मॉड एफ। ये कौन है, हमारा सेकंड फोकस है, तभी तो ये फोकल प्लेन होगा। तो ये जो हमारी डिस्टेंस आएगी यहां से यहां तक, ये जो डिस्टेंस आएगी यहां से यहां तक, ये आ जाएगी मॉड एफ इंटू थीटा। ये जो डिस्टेंस होगा यहाँ से यहाँ तक वो क्या होगा आपका, mod F into theta. And again theta को जो आपको पुट करना है वो डिग्री में पुट नहीं करना है, थीटा को रेडियन में पुट करना है, ठीक है। आप लिख लें।
चलिए अब तो देखिए, जैसे वहां पे हम बात करते थे ना कि मून की इमेज कहाँ बनेगी, सन की इमेज कहाँ बनेगी, जिस तरह वहां मून और सन की इमेज बनती थी, सिमिलरली मून और सन की इमेज यहाँ भी बनेगी फोकल प्लेन में। तो देखिए मैं आपको एक, अ, डायग्राम, एक एग्जांपल देख समझा देता हूँ। जैसे image of let's say moon, तो मून और सन की इमेज से मेरा मतलब है ऐसी ऑब्जेक्ट जो बहुत दूर हैं। अगर ऑब्जेक्ट बहुत दूर हैं, इससे क्या होगा कि ऑब्जेक्ट से जो आने वाली रे होंगी उनको हम आपस में पैरेलल मान सकते हैं। अगर ऑब्जेक्ट कहाँ है, बहुत दूर है। अब बोलेंगे बहुत दूर का मतलब क्या है? इसका मतलब जो हमारा, अम, लेंस है या फिर जो हमारा मिरर है उसकी अपनी डायमेंशंस हैं, उसका अपना अपर्चर एरिया है। अपर्चर एरिया की जो लीनियर डायमेंशन है उस डायमेंशन के कंपैरिजन में, जैसे मिरर में डायमीटर की बात करते थे, यहाँ भी हम डायमीटर की बात कर सकते हैं। जैसे इस तरह से मान लो ये लेंस हो गया आपका, तो ये वाला इसका डायमीटर ले लीजिए, ठीक, ये हो गया आपका अपर्चर डायमीटर। तो अपर्चर डायमीटर के कंपैरिजन में अगर ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाए, उसको बोलते हैं कि ये बहुत ज़्यादा दूर है, ठीक। तो मान लेते हैं ये हमारा लेट से कन्वर्जिंग लेंस है और हमें मून की इमेज बनानी है। ये कन्वर्जिंग लेंस है और ये है फोकल प्लेन, ये फोकल प्लेन है। और मान लीजिए इस डायरेक्शन में कहीं मून है, मान लेते हैं यहाँ कहीं ये मून है, बहुत दूर है ये मून, आपको पेपर में इस बोर्ड पे मैं बहुत दूर नहीं बना सकता, ये बहुत दूर है। और ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट है बी। तो जिस तरह से वहां पे बताए थे ए से आने वाली बहुत सारी रे होंगी, वो सब आपस में पैरेलल होंगी, बी से आने वाली रे भी बहुत सारी होंगी, वो आपस में पैरेलल होंगी। तो ए से जाने वाली रे कहाँ कट करेंगी, तो ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली एक रे ले लो आप यहाँ पर, और बी से जाने वाली रे कहाँ कट करेंगी, ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली एक रे ले लो आप यहाँ पे, ठीक। और ये एंगल थीटा है, इसको बोलते हैं angle subtend by the moon on earth या ऑन लेंस। ये जो थीटा है angle subtend by the moon on the lens, ठीक। ये एंगल थीटा है तो आपका ये एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा। और यहाँ से यहाँ तक ये जो लेंथ है वो मॉड ऑफ एफ के बराबर है, तो इसका जो डायमीटर आएगा इमेज का वो आ जाएगा mod of F into theta. ये है डायमीटर ऑफ इमेज, ठीक। अब मान लीजिए ये यहाँ से यहाँ तक इसको मैं मान लेता हूँ डायमीटर ऑफ मून और इसको मैं मान लेता हूँ डिस्टेंस स्मॉल डी, ठीक। तो देखिए डायमीटर ऑफ मून को मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ स्मॉल डी इंटू थीटा।
तो कभी आपको थीटा नहीं दिया गया हो लेकिन डायमीटर ऑफ मून दिया गया हो, मून का डिस्टेंस दिया गया हो, तो वहाँ से आप थीटा निकाल सकते हैं। डायमीटर ऑफ मून किसके बराबर आएगा, डी इंटू थीटा, और थीटा को यहाँ पुट करके आप ये निकाल सकते हैं कि जो उसकी इमेज बनेगी उसका डाया कितना होगा। सेम कहानी मिरर में भी की गई थी, वहाँ और यहाँ की कैलकुलेशन में कोई फर्क नहीं है। ठीक, अब मैं चलता हूँ लेंस फॉर्मूले की तरफ। लेंस फॉर्मूला, तो आपको याद है कि सेकंड फोकस का जो कोऑर्डिनेट होता है उसके लिए सिंबल इस्तेमाल करते हैं हम एफ, और वन अपॉन एफ का जो फॉर्मूला होता है वो होता है mu L upon mu S minus one and one upon R one minus one upon R two. और एक मैंने जनरल इक्वेशन लिखा था लेंस के लिए, वो याद हो आपको तो मैं लिख के दिखाता हूँ। One upon V minus one upon U general लिखा था, फिर मैंने एन ऑब्जर्वर और एन ऑब्जेक्ट को म्यू एस के बराबर लिखा था, और तब जाके हमारे पास ये इक्वेशन आई थी mu L upon mu S minus one, one upon R one minus one upon R two, ऐसा लिखा था मैंने। ठीक, अब मैं ये कह रहा हूँ बेटा कि इसकी जगह पे मैं वन अपॉन एफ भी तो इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो हम इसकी जगह पे हम क्या इस्तेमाल करते हैं, one upon F, and where F is the coordinate of second focus. तो one upon V minus one upon U that equal to one upon F. इसको बोलते हैं हम लोग लेंस फॉर्मूला। यहाँ पे you, we and F क्या है, ये एक्स कोऑर्डिनेट है। यू किसका एक्स कोऑर्डिनेट है, ऑब्जेक्ट का, वी किसका एक्स कोऑर्डिनेट है, इमेज का, और एफ किसका कोऑर्डिनेट है, सेकंड फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट। एक फॉर्मूला और होता है जिससे हम, अ, वाई कोऑर्डिनेट का रेशियो, जिसे हम मैग्निफिकेशन कहते हैं, मिरर्स में भी मैग्निफिकेशन कहते थे, यहाँ पर भी मैग्निफिकेशन कहते हैं। मैग्निफिकेशन एम, ये होता है ratio of the Y coordinates H card, H of image upon H of object, और इसका फॉर्मूला होता है वी बाई यू। ठीक, तो ये हुआ आपका, अ, मिरर, अ, लेंस फार्मूला, ये लेंस फार्मूला हुआ, और ये हुआ वाई कोऑर्डिनेट का रेशियो, मैग्निफिकेशन जैसी बातें हम वहाँ करते थे। ठीक, अब जो हमारे कन्वर्जिंग लेंस होते हैं उनके लिए सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है, और जो हमारे डाइवर्जिंग लेंस होते हैं उनके लिए सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट क्या होता है, पॉजिटिव होता है। एम का यहाँ पर भी वही मतलब होगा कि एम अगर नेगेटिव है, इसका मतलब ऑब्जेक्ट और इमेज प्रिंसिपल एक्सिस के अपोजिट साइड में है, मतलब इन्वर्टेड इमेज है, और एम अगर पॉजिटिव है मतलब ऑब्जेक्ट और इमेज प्रिंसिपल एक्सिस के एक ही साइड में है, मतलब इमेज इरेक्ट है। तो एम नेगेटिव इन्वर्टेड, वो वहाँ पर भी वही था, यहाँ पर भी यही है। एम पॉजिटिव वहाँ पर भी इरेक्ट था, यहाँ पर भी इरेक्ट है। Mod M greater than 1 वहाँ पर भी इनलार्ज था, यहाँ पर भी इनलार्ज है। Mod M less than 1 वहाँ पर भी डिमिनिश्ड था, यहाँ पर भी डिमिनिश्ड है।
ठीक, एक जो फर्क आता है वो फर्क आता है real image real object, virtual image virtual object, इसमें एक थोड़ा सा फर्क आता है। क्या फर्क आता है मैं यहाँ साइड में लिख देता हूँ पूरा डिटेल में। जब you negative होता है तो वहाँ पर भी रियल ऑब्जेक्ट कहते थे, यहाँ पर भी रियल ऑब्जेक्ट कहते हैं, और जब you positive होता है वहाँ पर भी वर्चुअल ऑब्जेक्ट कहते थे, यहाँ पर भी वर्चुअल ऑब्जेक्ट कहते हैं। मतलब इसमें कोई फर्क नहीं आया, ये कहानी वैसी है जैसी थी, बस फर्क आता है इमेज में। आप मिरर में याद करिए, मिरर में जब we negative होता था तो रियल इमेज बोलते थे, लेकिन यहाँ पर जब we positive होता है तो रियल इमेज बोलते हैं, और जब we negative होता है तो वर्चुअल इमेज बोलते हैं। बस इतना सा फर्क है। तो इसका मतलब ऑब्जेक्ट के लिए तो टेंशन लेना ही नहीं है, बस इमेज के लिए टेंशन लेना है, उल्टा कर देना मिरर का लेंस में रियल वर्चुअल के लिए। और देखिए रियल वर्चुअल देखना एक बार ध्यान से सुन लीजिए, रियल वर्चुअल आप देखेंगे तो आप कोऑर्डिनेट के साइन से ही देखेंगे, कोई ये बात कभी नहीं करेगा कि असली में काट रही है असली में नहीं काट रही, ये सब बेवकूफी वाली बातें हैं क्योंकि उसमें गलतियाँ हो जाती हैं। तो कभी भी आपको रियल वर्चुअल अगर पहचानना है तो कभी भी असली में काट रही हैं असली में नहीं काट रही हैं, इन शब्दों का इस्तेमाल ना करें या इस एनालॉजी का इस्तेमाल ना करें। आपको जो इस्तेमाल करना है कंक्लूड करने के लिए वो साइन इस्तेमाल करना है, you negative है, you positive है, we negative है, वी पॉजिटिव है, और इस साइन के बेसिस पर ही आप कंक्लूड करेंगे कि वो रियल है या वर्चुअल है। असली में काटना ना काटना की कहानी भूल जाएं, टेंथ तक कहानी ठीक थी लेकिन अभी उसको भूल जाएं। ठीक, तो अब हम चलते हैं, एक सवाल कर लेते हैं, एक दो सवाल कर लेते हैं। अच्छा देखिए, एक दो सवाल, अच्छा देखो सुनो मेरी बात, लेंस फॉर्मूले में सवाल से पहले मैं कुछ कुछ जनरल चीज बताता हूं। लेंस फॉर्मूले में देखिएगा, मैं लेंस फॉर्मूले की बात कर रहा हूं, one upon V minus one upon U equal to one upon F, मतलब एक लेंस है जिसके सराउंडिंग में एक मीडियम है, ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों साइड में एक ही मीडियम है, तभी ये फॉर्मेट आता है। तो हम किसकी बात कर रहे होते हैं, जब लेंस के लेफ्ट और राइट, ऑब्जेक्ट साइड और image side, both side, object side और observer side, both side medium same होता है। मीडियम अलग अलग होता है तो उसकी कैलकुलेशन आपको करना सिखाया मैं अलग से, वो जनरल फॉर्मूला। ठीक, तो इसमें मैं ये मैं जनरल बात कर रहा हूं, इसमें मतलब जनरल कैसे कहने का मेरा मतलब है कि कॉन्वेक्स और सॉरी कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग दोनों के लिए मैं साइमल्टेनियस बात कर रहा हूं। यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करिए कि जब यू एफ होता है, if u equal to, if u equal to minus f होता है, ठीक, तो जब आपका u equal to minus f होता है तो आप v का वैल्यू कैलकुलेट करिए, v का वैल्यू क्या आएगा, तो देखिए लिख के दिखाते हैं। अगर आपका u minus F होता है, इसका मतलब कहाँ है, ऑब्जेक्ट एट फर्स्ट फोकस।
ऑब्जेक्ट एट फ़र्स्ट फोकस। और ये आपको रटा भी रहना चाहिए कि ऑब्जेक्ट एट फ़र्स्ट फोकस, देखो सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट एफ़ है तो फ़र्स्ट फोकस का क्या होगा? माइनस एफ़, क्योंकि दोनों साइड तो मीडियम सेम ही है। तो जितना डिस्टेंस इधर आता है उतना ही डिस्टेंस इधर आता है, क्योंकि मीडियम सेम है, तो इधर का कोऑर्डिनेट पॉजिटिव तो इधर का कोऑर्डिनेट नेगेटिव, मतलब दोनों का कोऑर्डिनेट अपोजिट साइन का होता है। तो फ़र्स्ट फोकस का कोऑर्डिनेट अगर एफ़ है तो सॉरी सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट अगर एफ़ है तो फ़र्स्ट फोकस का क्या हो जाएगा? माइनस एफ़। तो ये एफ़ किसका कोऑर्डिनेट है? ये है coordinate of second focus, coordinate of second focus. तो ये हुआ ऑब्जेक्ट एट फ़र्स्ट फोकस। तो इसके लिए जो इमेज आती है वो आती है इन्फिनिटी पे, we infinity आएगा, आप इसमें पुट करके सॉल्व करके देख लें। तो पहली चीज ये याद रखेंगे। दूसरा, अगर हमारा जो u है, u, अगर मान लीजिए हमारा u to F के बराबर है, if u equal to minus two F, u जो है हमारा वो टू माइनस टू एफ के बराबर है, मतलब जो हमारा फ़र्स्ट फोकस है उसी साइड में ऑब्जेक्ट है, क्योंकि फ़र्स्ट फोकस का कोऑर्डिनेट क्या है? माइनस एफ, तो ऑब्जेक्ट क्या हुई उसी साइड में तो हुई माइनस टू एफ। तो अगर आपका u minus two F है तो देखो कैलकुलेट करो, v का वैल्यू टू एफ आएगा, v का वैल्यू टू एफ आएगा। अब मैं इसका डायग्राम बना के दिखाता हूँ, सुनना ध्यान से। तो पहले वाले का डायग्राम आपको समझ में आता है, दूसरे वाले का डायग्राम मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। मान लेते हैं कन्वर्जिंग, दोनों के लिए बनाते हैं, कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग। मान लेते हैं कन्वर्जिंग लेंस है, कन्वर्जिंग लेंस है तो ये होगा इसका सेकंड फोकस और ये होगा टू एफ वाला पॉइंट। तो यहाँ वाला कोई पॉइंट होगा जिसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा माइनस एफ, और यहाँ वाला जो कोऑर्डिनेट होगा उसका, उस जो पॉइंट होगा उसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा माइनस टू एफ। ये कन्वर्जिंग लेंस है, ये कौन है? कन्वर्जिंग लेंस है। कन्वर्जिंग लेंस है तो एफ की वैल्यू कैसी है? पॉजिटिव। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट पॉजिटिव एफ, इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट पॉजिटिव टू एफ, तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट नेगेटिव माइनस एफ और इस पॉइंट का coordinate negative minus two F. तो मैं कह रहा हूं कि अगर ऑब्जेक्ट यहाँ है, ऑब्जेक्ट यहाँ है, मतलब अगर रे यहाँ से निकलेंगे इस तरह से, अगर ऑब्जेक्ट यहाँ है तो इमेज कहाँ बनेगी? इमेज टू एफ पर बनेगी। तो ये रे आफ्टर रिफ्लेक्शन यहाँ कट करेंगी, ठीक है ना। अब इसी का डायग्राम ये हुआ कन्वर्जिंग के लिए इसका डायग्राम की, तो इसको ऐसे याद रखते हैं कि टू एफ का इमेज टू एफ पे बनता है, मतलब ऑब्जेक्ट साइड फ़र्स्ट फोकस के साइड में टू एफ ले लीजिए तो इमेज कहाँ बनेगी? सेकंड फोकस साइड में टू एफ पे, ठीक। अब अगर इसी का डायग्राम में डाइवर्जिंग के लिए बात करूं तो, तो अगर आप पहले तो आप ये ढूंढो इसका डाइवर्जिंग का सेकंड फोकस कहाँ होगा, तो भाई देखो रे इधर से इंसिडेंट होंगे, ये होगा आपका सेकंड फोकस, इसका कोऑर्डिनेट है एफ, यहाँ पे एफ नेगेटिव होगा और ये है पॉइंट है टू एफ। तो यहाँ होगा आपका जिसका कोऑर्डिनेट होगा माइनस एफ और यहाँ होगा जिसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा माइनस टू एफ। यहाँ पे ये डाइवर्जिंग लेंस है आपका, कैसा लेंस है? डाइवर्जिंग। तो ये डाइवर्जिंग लेंस अगर है तो एफ का वैल्यू नेगेटिव आएगा, एफ का वैल्यू नेगेटिव आएगा तो पॉजिटिव बनाने के लिए एक माइनस और लगाना पड़ेगा। तो मैंने एफ ऑलरेडी नेगेटिव है, उसमें एक माइनस मैंने और लगा दिया, तो ये whole term is positive, that whole term is positive, और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट पॉजिटिव भी होंगे because रे इधर से इंसिडेंट होंगे। अब मैं कह रहा हूं कि ऑब्जेक्ट कहाँ है आपकी, फर्स्ट फोकस के साइड में टू एफ पर है ऑब्जेक्ट, फर्स्ट फोकस के साइड में टू एफ है, तो ये रहा आपका फर्स्ट फोकस, फर्स्ट फोकस के साइड में ऑब्जेक्ट टू एफ पर यहां पर है। इसका मतलब इंसिडेंट रे आपकी इस तरह से है। किस तरह से, मैं ड्राइंग करके दिखाता हूं, इस तरह से है। तो ऑब्जेक्ट जो है फर्स्ट फोकस के साइड में टू एफ वाले पॉइंट पर ले लीजिए, तो इसकी जो इमेज बनेगी वो सेकंड फोकस वाले साइड में टू एफ पर बनेगी, मतलब रे रिफ्रैक्ट होकर ऐसे गई होंगी। और इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा, इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा वो आएगा टू एफ पर। इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा वो कहाँ आएगा, टू एफ पर। तो ये थी आपकी ऑब्जेक्ट। हाँ, वर्चुअल ऑब्जेक्ट थी, थी कोई बात नहीं, वर्चुअल ऑब्जेक्ट थी। और इसकी इमेज कैसी बनी, इसकी इमेज भी वर्चुअल बनी, ठीक। तो वो हो गया आपका ऑब्जेक्ट और ये हो गया आपका इमेज। और इमेज कैसी है, ये वर्चुअल इमेज है, ठीक। तो जो मैंने बोला कि जब अगर आपकी ऑब्जेक्ट टू एफ पर है, फोकस वाले साइड में टू एफ पर है, तो आपकी जो इमेज होगी वो सेकंड फोकस वाले साइड में टू एफ पर होगी। ये आपको एक लाइन याद रखनी है। तो ये कुछ कुछ वैसी बात हो गई जैसी सेंटर ऑफ कर्वेचर वाली बात वहां हुआ करती थी। सेंटर ऑफ कर्वेचर का इमेज कहाँ बनता था, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनता था। वैसी बात कुछ यहाँ पर है कि टू एफ का इमेज कहाँ बनता है, टू एफ पर बनता है, ठीक। और सुनना, अब जिस तरह से वहां पर आपने ऑब्जेक्ट और इमेज की पोजीशन आपने देखी थी, उसी तरह से यहां भी आपको ऑब्जेक्ट और इमेज की पोजीशन का एक रफ अंदाजा होना चाहिए। जैसे मैं आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूं। मान लेते हैं कन्वर्जिंग लेंस के लिए मैं आपको डायग्राम बना के दिखा दे सक, दिखा सकता हूं। तो locations of object and image, वो वाली लोकेशंस अगर आपने अब तक याद नहीं की हैं तो उनको याद कर लीजिए, क्योंकि उनकी हमें काफ़ी ज़रूरत पड़ती रहती है, तो वो हमें बिल्कुल याद होना ही चाहिए। चार पांच दिन आप रफ पेज पे खुद से बनाए याद हो जाती हैं। अब मैं आपको यहाँ डायग्राम बना के दिखा देता हूँ कि मान लीजिए ये है मेरा प्रिंसिपल एक्सिस, और मैं बात कर रहा हूँ फॉर कन्वर्जिंग लेंस के लिए। पहला केस मैं ले रहा हूँ फॉर कन्वर्जिंग लेंस।
फॉर कन्वर्जिंग लेंस। तो ये रहा मेरा कन्वर्जिंग लेंस और ये कन्वर्जिंग लेंस है, तो ये रहा मेरा सेकंड फोकस और ये है सेकंड फोकस की साइड वाला टू एफ और ये रहा हमारा फर्स्ट फोकस जिसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा माइनस एफ और ये रहा सेकंड फोकस वाला फर्स्ट फोकस के साइड वाला टू एफ। अब यही पॉइंट मार्क करके आपको इमेज बनानी है, तो देखिए मैं कुछ लाइन पहले बना लेता हूँ। तो ये कन्वर्जिंग लेंस मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और एफ टू एफ वाले पॉइंट उसके करस्पॉन्डिंग ड्रॉ कर देंगे। ये हो गया आपका कन्वर्जिंग लेंस का डायग्राम। अब देखिए ये हमारा फर्स्ट फोकस वाला पॉइंट है, ये रहा वो फर्स्ट फोकस वाला पॉइंट, ये रहा, this is the first focus, क्योंकि हम कन्वर्जिंग लेंस के लिए बात कर रहे हैं। ये रहा वो टू एफ वाला पॉइंट। अब मैं हर जगह लिखूंगा नहीं minus two F minus two F, मैं बताता हूँ यहाँ पे, आप चाहें तो यहाँ minus two F minus two F minus two F लिख लें या माइनस एफ माइनस एफ लिख लें। यहाँ की बात करें, ये रहा आपका second focus, second focus and this is your first focus, sorry second focus के साइड वाला टू एफ, क्योंकि ऑब्जेक्ट साइड वाले टू एफ का इमेज, फर्स्ट फोकस साइड वाले टू एफ का इमेज सेकंड फोकस वाले साइड वाले टू एफ पे बनता है, ये वाला पॉइंट। हाँ, एक चीज और नोटिस कर लो आप यहाँ पे, अगर हम यू को जीरो पुट करें ना तो वी का जीरो आएगा। तो जैसे वहां पे पोल का इमेज पोल पे बनता था, ऐसे ही यहाँ पे अगर हम ऑप्टिकल सेंटर पे लें, यहाँ सेंटर, इसी को ओरिजिन लेते हैं ना ऑप्टिकल सेंटर को हम, तो अगर ऑब्जेक्ट हमारी ऑप्टिकल सेंटर पर है तो इमेज भी कहाँ बनती है हमारी, ऑप्टिकल सेंटर पर बनती है। अब देखिए पहला केस जिसमें हम ऑब्जेक्ट को कहाँ मानते हैं, at infinity, this is your object, ये आपका ऑब्जेक्ट है। तो इस ऑब्जेक्ट का जो इमेज बनेगा, इस ऑब्जेक्ट का जो इमेज बनेगा वो इमेज बनता है फर्स्ट सेकंड फोकस पे, तो ये ऑब्जेक्ट है, इसका इमेज बनेगा यहाँ पे। अब आप एक चीज बताइए, जब आप ऑब्जेक्ट को टू एफ पर लेकर पहुंचेंगे तो आपकी इमेज यहाँ टू एफ पर पहुंचेगी, इसका मतलब इसमें जो शिफ्ट होगा वो सेम डायरेक्शन में होगा। मिरर में जो शिफ्ट होता था वो अपोजिट डायरेक्शन में होता था, अगर ऑब्जेक्ट इधर जाती थी तो इमेज इधर जाती थी, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है, ऑब्जेक्ट जब इधर जाएगी तो इमेज भी इधर ही जाएगी, मतलब यहाँ पे जो शिफ्ट होगा वो एक ही डायरेक्शन में होगा। ठीक, अब सुनना मेरी बात। अब मान लेते हैं कि ऑब्जेक्ट हमारी यहाँ पहुंच गई, मान लेते हैं ऑब्जेक्ट हमारी यहाँ पहुंच गई, ऑब्जेक्ट को राइट से यूज करते हैं तो ऑब्जेक्ट मान लेते हैं यहाँ पहुंच गई, मतलब टू एफ वाले पॉइंट से फाइनाइट डिस्टेंस पर है, तो इमेज भी थोड़ा आगे बढ़ी होगी और जो हमारा सेकंड फोकस है उससे आगे इमेज पहुंच गई। अब आप ऑब्जेक्ट को ले जाइए टू एफ वाले पॉइंट पर, ऑब्जेक्ट आपकी यहाँ पहुंच गई तो इमेज भी कहाँ पहुंच जाएगी, उस टू एफ वाले पॉइंट पर पहुंच जाएगी, तो इमेज पहुंच गई आपकी यहाँ पे। अब ऑब्जेक्ट को और आगे ले जाइए टू एफ के अंदर, ऑब्जेक्ट आपकी यहाँ पहुंच गई तो इमेज क्या होगी, टू एफ से बाहर निकल जाएगी, इमेज यहाँ पहुंच जाएगी। और अगर ऑब्जेक्ट आपकी पहुंच गई फर्स्ट फोकस पे, ध्यान से देखिएगा, ऑब्जेक्ट अगर आपकी पहुंच गई फर्स्ट फोकस पे, कुछ कुछ कॉन्केव मिरर जैसी फीलिंग आएगी। जब आपकी ऑब्जेक्ट पहुंच गई फर्स्ट फोकस पे तो आपकी इमेज पहुंच गई इन्फिनिटी पे।
ये पहुँच गई आपकी इमेज इन्फिनिटी पे, ठीक। अब कोई आदमी बोला कि नहीं नहीं ऑब्जेक्ट को हम फर्स्ट फोकस के और अंदर ले गए, ले जाओ। तो जब आपकी ऑब्जेक्ट और फर्स्ट फोकस के अंदर जाएगी तो इमेज कहाँ से आएगी, इमेज पीछे से आएगी। तो मान लेते हैं यहाँ आपकी ऑब्जेक्ट है तो इमेज यहाँ कहीं पीछे होगी, इमेज यहाँ कहीं पीछे होगी, ठीक, और इमेज यहाँ कहीं पीछे होगी। और जब आपकी ऑब्जेक्ट यहाँ पहुँच जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर पे ऑब्जेक्ट पहुँच गई, तो इमेज भी आपकी यहीं पहुँच जाएगी, दोनों एक ही जगह पे पहुँच जाएँगे, ठीक। तो ये डायग्राम आपको आना चाहिए। और सिमिलरली कौन, सॉरी डाइवर्जिंग लेंस के लिए भी ये डायग्राम आपको आना चाहिए। तो डाइवर्जिंग लेंस वाला डायग्राम आप खुद बनाएँ, मैं इनका बना के ड्रॉ करके और मैं फोटो ग्रुप पे डाल दूँगा, जिससे आप अपना डायग्राम क्रॉस चेक करें। लेकिन आप खुद से ट्राई जरूर करें, गलती होगी तो एटलीस्ट सीख तो जाएँगे ना कि ये गलती होती है, ठीक है ना। चलिए, तो डाइवर्जिंग के लिए मैं अभी नहीं बनाऊँगा, डाइवर्जिंग के लिए आप सब लोग बनाएँगे घर पे और मैं फोटो डाल दूँगा, वहाँ से आप क्रॉस चेक कर लेना, क्योंकि गलती होना भी सीखने के लिए एक बहुत जरूरी पार्ट होता है। तो अगर गलती होती है तो अच्छी बात है, आप ये सीख जाएँगे कि मैंने ये गलत किया, ठीक। तो अब चलते हैं। अब देखो एक चीज आप समझ लो, अब इसमें भी जैसे वहाँ पे हमने बात की थी रियल वर्चुअल वर्चुअल रियल की, रियल का रियल नहीं बनाता, वर्चुअल का वर्चुअल नहीं बनाता, उस तरह की बात यहाँ पर भी होती है। तो देखिए मैं बात कर रहा हूँ कि फॉर ग्राफ बनाते हैं, one upon V versus one upon U graph. तो पहला बनाते हैं कन्वर्जिंग के लिए, फर्स्ट फॉर कन्वर्जिंग। कन्वर्जिंग के लिए जो एफ का वैल्यू होगा, जो सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट होगा, वो कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। तो इक्वेशन कौन है, one upon V minus one upon U equal to one upon F. One upon V को हमें वाई पे पुट करना है, वन अपॉन यू को हमें एक्स पे पुट करना है और एफ हो गया पॉजिटिव। तो ये डायग्राम जो आएगा वन अपॉन we और वन अपॉन यू का, वो स्ट्रेट लाइन आएगा, जिसका स्लोप कैसा आएगा, positive, and Y intercept is also positive. तो इसका जो डायग्राम आएगा वो इस तरह से आएगा, this is one upon V and this is one upon U. अब स्लोप भी पॉजिटिव और वाई इंटरसेप्ट भी पॉजिटिव, तो डायग्राम ऐसे आएगा। अब आप एक चीज नोटिस करें, ये डायग्राम फर्स्ट क्वाड्रेंट से कभी पास नहीं किया, मतलब जब u positive है, if u is positive, तो v आपका पॉजिटिव नहीं है, सॉरी v आपका नेगेटिव नहीं है, v आपका कैसा है, पॉजिटिव है। देखिए किसी भी पॉजिटिव u के देखो, किसी भी पॉजिटिव u पे देखो, आपका v हमेशा कैसा है, पॉजिटिव है, v negative नहीं है। इसका मतलब हुआ, और v negative नहीं है तो v positive मतलब रियल इमेज, और v, हाँ v positive आपका रियल इमेज और v negative मतलब वर्चुअल इमेज। इसका मतलब if u is positive then v can not be नेगेटिव। तो जो आपका v है वो कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, वो हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। इसका मतलब ये हुआ कि वर्चुअल ऑब्जेक्ट का, वर्चुअल ऑब्जेक्ट का जो इमेज बनेगा वो वर्चुअल ही बनेगा, री-, अ, v negative नहीं हो सकता ना, नहीं रियल इमेज है। वर्चुअल ऑब्जेक्ट का जो v negative नहीं हो सकता, और v negative का क्या मतलब होता है समझिए, v positive होता है आपका रियल इमेज और v negative होता है आपका वर्चुअल इमेज। तो आपका v negative नहीं हो सकता, इसका मतलब आपका वर्चुअल इमेज नहीं हो सकता, मतलब वर्चुअल ऑब्जेक्ट का, वर्चुअल ऑब्जेक्ट का वर्चुअल इमेज not possible. ठीक, तो आपकी जो वर्चुअल ऑब्जेक्ट होंगी उनका जो वर्चुअल इमेज है वो पॉसिबल नहीं है। किसके कारण? कन्वर्जिंग लेंस के कारण। क्यों? क्योंकि हमने देखा कि जब हमारा u positive था तब हमारा v negative नहीं था, v हमेशा कैसा था? V positive ही था, मतलब इमेज कैसी थी? रियल इमेज थी। V positive real image, v negative virtual image. ठीक, अगर मैं यही डायग्राम डाइवर्जिंग लेंस के लिए बनाऊँ तो डाइवर्जिंग लेंस में जो f होगा आपका वो नेगेटिव होगा, क्योंकि वहाँ पे सेकंड फोकस का जो कोऑर्डिनेट आता है वो नेगेटिव आता है डाइवर्जिंग लेंस में। तो डाइवर्जिंग लेंस के लिए अगर हम बात करें for diverging lens, for diverging lens, diverging lens में f की बात करें तो वो आएगा नेगेटिव। तो यहाँ पे जब हम इक्वेशन लिखेंगे one upon v minus one upon u that equal to one upon f, तो यहाँ पे f कैसा है आपका नेगेटिव, मतलब y slope, y, y intercept जो आएगा वो आपका नेगेटिव आएगा, स्लोप तो पॉजिटिव है ही, तो स्लोप पॉजिटिव है लेकिन वाई इंटरसेप्ट नेगेटिव, मतलब ग्राफ ऐसे आएगा, this is one upon v versus one upon u. इसका मतलब आपका ग्राफ इस क्वाड्रेंट से कभी पास नहीं किया, इसका मतलब जब आपका u negative है, when u is negative, when u is negative then आपके जो v का वैल्यू है, तो आप चेक करिए, जब आपका u का वैल्यू नेगेटिव है, जब आपका u का वैल्यू नेगेटिव है तो आपका v का वैल्यू नेगेटिव ही है, v का वैल्यू पॉजिटिव संभव ही नहीं है। देखो किसी भी u negative के लिए देख लो आप, किसी भी u negative के लिए देख लो आप, for any u negative, for any u negative v is always negative, मतलब v positive संभव नहीं है, और v positive संभव नहीं है इसका मतलब रियल इमेज संभव नहीं है। तो when u is negative then v can not be positive. जब आपका u negative है तो v positive संभव नहीं है। U negative का मतलब क्या हुआ आपका रियल ऑब्जेक्ट, तो रियल ऑब्जेक्ट का, और v positive, v positive का मतलब रियल इमेज, इसका मतलब रियल ऑब्जेक्ट का रियल इमेज नहीं मिलेगा।
भाई you negative का क्या मतलब हुआ? रियल ऑब्जेक्ट। और बी पॉजिटिव का क्या मतलब हुआ? Real image. तो you negative का बी पॉजिटिव संभव ही नहीं है, इसका मतलब रियल ऑब्जेक्ट का रियल इमेज संभव नहीं है। तो ये डाइवर्जिंग की कहानी है। तो कुछ कुछ आपको डाइवर्जिंग का बिहेवियर कॉन्वेक्स मिरर जैसा लग रहा होगा और कन्वर्जिंग लेंस का बिहेवियर कुछ कुछ आपको कॉनकेव लेंस जैसा लग रहा होगा इस इस वाले पॉइंट ऑफ व्यू में, ठीक। तो इस तरह से आपको ये पता होना चाहिए कि कौन कन, कौन आपकी रियल बना सकता है, कौन वर्चुअल बना सकता है। तो ये याद रखना कि जो आपका डाइवर्जिंग है वो रियल का रियल नहीं देता और जो आपका कन्वर्जिंग है वो वर्चुअल का वर्चुअल नहीं देता, ठीक। ये याद रखना पड़ेगा आपको, क्योंकि आपको एग्जाम देना है, आपको नंबर चाहिए, तो आपको ये चीज़ याद रखनी ही पड़ेगी। तो इसको एक डायरी में नोट कर लें और फिर देखते रहें कुछ कुछ दिन में, ठीक है ना। आप सुनिए, अब आपको मैं कुछ कुछ क्वेश्चन करके बताता हूं। अब देखिए, इस तरह से आप इनके v versus u के भी ग्राफ बना सकते हैं, जिस तरह से हमने मिरर में ग्राफ बनाए थे। आप मैग्निफिकेशन के भी ग्राफ बना सकते हैं, जिस तरह से हमने मिरर में बनाए थे, और वो आपसे पूछ भी सकता है, उसमें कोई बुराई नहीं है। तो मिरर में मैं डायग्राम आपको बनाया था, आप लेंस के डायग्राम बनाए एक बार खुद से, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, अब मैं आपको कुछ सवाल करके दिखाता हूं। तो सवाल यह है कि मान लो एक कन्वर्जिंग लेंस है, एक कन्वर्जिंग लेंस है जिसका फोकल लेंथ है 20 सेंटीमीटर और इसके सामने एक ऑब्जेक्ट है। चलिए पहले एक पॉइंट ऑब्जेक्ट ले लेते हैं, अगला एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट लेंगे। तो मान लीजिए एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है जो है 50 सेंटीमीटर में। आपको बताना है इसकी इमेज कहाँ बनी होगी, आपको इमेज की लोकेशन के बारे में बताना है। तो सुनिए, तो आपको फॉर्मूला लगाना है, simple formula, one upon V minus one upon U equal to one upon F. आपकी ऑब्जेक्ट यहाँ है तो इंसिडेंट रे की डायरेक्शन ये होंगी, ये आपका ओरिजिन होगा और इस साइड में आपका ये होगा पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये आपका पॉजिटिव एक्स एक्सिस होगा, इधर आपका नेगेटिव एक्स एक्सिस होगा। तो आपके यू का वैल्यू कितना आएगा, माइनस फिफ्टी, एफ का वैल्यू क्या आएगा, प्लस ट्वेंटी, because ये कन्वर्जिंग लेंसेज का सेकंड फोकस यहाँ होगा। तो ये आया one upon V minus one upon U minus fifty and that equal to one upon twenty. तो वन अपॉन we का जो वैल्यू आया वो आया one upon twenty minus one upon fifty. तो इसको सॉल्व किया जाए तो वी का जो वैल्यू आएगा वो आएगा थाउजेंड डिवाइडेड बाई थर्टी। तो वी का जो वैल्यू आएगा वो आएगा hundred by three centimetre. V positive आया, इसका मतलब कैसा इमेज है, रियल इमेज है। V positive real image, V negative virtual image. अब एक क्वेश्चन करते हैं, मान लेते हैं थोड़ा साइज को थोड़ा बड़ा लेते हैं। अब देखिए ऐसे अगर मैं डाइवर्जिंग लेंस बोलता तो आप एफ को क्या पुट करते, माइनस ट्वेंटी पुट करते और सॉल्व कर लेते, ठीक। अब सुनना, अब मान लेते हैं, चलिए एक डाइवर्जिंग लेंस ही ले लेते हैं। एक डाइवर्जिंग लेंस है, एक डाइवर्जिंग लेंस है और जिसका अपना कुछ फोकल लेंथ है। अब जब मैंने डाइवर्जिंग बोल दिया तो इसका मतलब आपको सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट नेगेटिव होगा, ये पता होना चाहिए। तो अगर इसकी फोकल लेंथ मान लो मैं 20 सेंटीमीटर बोलूं, इसका मतलब मैंने फोकल लेंथ का मैग्नीट्यूड बोला है, क्योंकि आपको जब डाइवर्जिंग शब्द मैंने इस्तेमाल कर दिया, इसका मतलब सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट नेगेटिव होगा, ये आपको पता होना चाहिए। डाइवर्जिंग का सेकंड फोकस नेगेटिव कोऑर्डिनेट, ठीक। और अगर मैं उसका फोकल लेंथ माइनस ट्वेंटी बोल दूं तो चलो अच्छी बात है कि मैंने खुद नहीं कोऑर्डिनेट बोल दिया, लेकिन अगर मैं प्लस ट्वेंटी बोल दूं तो मैंने कुछ गलत नहीं बोला। इसका मतलब आप ये निकालेंगे कि मैंने मैग्नीट्यूड बोला है और डाइवर्जिंग शब्द मैंने अलग से मेंशन कर दिया, इसलिए सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट आप minus twenty two, sorry minus twenty इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऐसे ही लिख देता हूँ, चलिए mod F is twenty centimetre. अब आप खुद से निकालिए कि सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट किधर होगा, मतलब नेगेटिव होगा पॉजिटिव होगा, तो नेगेटिव होगा, आपको जानकारी होना चाहिए। और यहाँ एक ऑब्जेक्ट रखी है और ऑब्जेक्ट का साइज मान लेते हैं let's say that is, uh, five M M, और ये डिस्टेंस मान लेते हैं let's say आपका टेन सेंटीमीटर। और हमें ये बताना है कि बताइए इसका इमेज जो होगा वो कहाँ बनेगा और इमेज का साइज क्या होगा। तो देखो मेरी बात सुनो, हमारी जो ऑब्जेक्ट है उसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो है टेन सेंटीमीटर, तो पहले इमेज का एक्स कोऑर्डिनेट निकाल लो, वाई कोऑर्डिनेट की बाद में चिंता करेंगे, पहले एक्स कोऑर्डिनेट तो हाथ लगे। ये एफ होता है, ये सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट होता है, ये एफ सेकंड फोकस का कोऑर्डिनेट होता है। One upon v minus one upon u that is minus ten and that equal to one upon F that is minus twenty. तो यहाँ से वन अपॉन we का जो वैल्यू आएगा वो आएगा one upon minus one upon ten and minus one upon twenty, तो ये आएगा कितना, माइनस थ्री बाई ट्वेंटी। तो वी का जो वैल्यू आया वो आया minus twenty by three. V का value minus twenty by three आया, we negative आया, मतलब कैसी इमेज है आपकी, वर्चुअल इमेज है। We positive होता तो रियल इमेज होती, तो इसने रियल ऑब्जेक्ट का वर्चुअल इमेज बनाया तो बनाता ही है, ये रियल का रियल कभी देता ही नहीं है। कौन, कन्वर्जिंग, सॉरी डाइवर्जिंग रियल का रियल नहीं देता और कन्वर्जिंग वर्चुअल का वर्चुअल नहीं देता। तो वर्चुअल बननी थी इसकी इमेज तो वर्चुअल बनी, क्योंकि रियल का रियल ये देता ही नहीं है। और ऑब्जेक्ट कैसी हमारी रियल है, क्यों ऑब्जेक्ट रियल है, क्योंकि you negative है। अब हमें यह पता करना है कि उसका साइज क्या बनेगा, मतलब ये तो क्लियर हो गया कि इधर कहीं बन रही होगी ये, ठीक। अब अच्छा मैग्निफिकेशन चेक कर लेते हैं, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। एम का फॉर्मूला होता है वी बाई you. We कितना आया आपका माइनस ट्वेंटी बाई थ्री और यू कितना आया आपका माइनस टेन। मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आया टू बाई थ्री, पॉजिटिव है, इसका मतलब इरेक्ट इमेज है, erect image because M is positive. और एम का mod of M, mod of M is less than one, इसका मतलब इमेज डिमिनिश्ड है।
जो इसकी इमेज है वो कैसी है? डिमिनिश्ड। तो पता करते हैं, अच्छा इमेज का वाई कोऑर्डिनेट, तो जो ये टिप होती है ना बेटा, हम हमेशा इस टिप का वाई कोऑर्डिनेट निकालते हैं, क्योंकि इसका वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो है, तो इसका इमेज का भी वाई कोऑर्डिनेट क्या आएगा? जीरो। लेकिन जो हमारी टिप है, इस टिप का वाई कोऑर्डिनेट कितना है? प्लस फाइव एम एम। तो हम निकालते हैं कि जो इसकी इमेज बनी होगी टिप की, उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या आएगा। तो y coordinate of image that equal to magnification two by three into y coordinate of object and that is plus five. तो ये आया आपका ten by three M M. Positive है, नेगेटिव नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो इमेज बन रही होगी बेटा, वो इमेज कहीं यहाँ बन रही होगी, इसकी जो इमेज बन रही होगी वो कहीं यहाँ बन रही होगी इस तरह से। और ये पॉइंट अगर आपका ए है तो इसकी इमेज यहाँ बनी होगी, ये ए डैश, ठीक। और ये जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक वो किसके बराबर है? That is twenty by three. Distance बोला है मैंने, कोऑर्डिनेट नहीं बोला है। और जो इसका साइज है, size, size is ten by three M M, ठीक। पहले से कम साइज आया, देखो पहले फाइव एम एम था और ये लगभग three point three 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 M M है। अब देखो अगर आप इसका रे डायग्राम बनाना चाहें तो देखो मैं आपको रे डायग्राम बनाना बता देता हूँ इसका कि रे डायग्राम कैसे बना होगा। रे डायग्राम से थोड़ी चीज डाइजेस्ट अच्छी होती है कि भाई हाँ ऐसे रे चल के गई होंगी और रिफ्रैक्शन के बाद इस तरह से उनका इंटरसेक्शन पॉइंट आया होगा। तो देखिए मैं कोशिश करता हूँ कि एक अच्छा डायग्राम मैं बना पाऊँ। This is your object, ठीक। अब एक बात तो तय है कि यहां से जो रे ऑप्टिकल सेंटर की तरफ गई होगी वो विदाउट डेविएशन सीधे निकली होगी। यहां से रे जो ऑप्टिकल सेंटर की तरफ आई होगी वो विदाउट डेविएशन सीधे निकली होगी। और एक रे यहां से जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल गई होगी वो आफ्टर रिफ्रैक्शन सेकंड फोकस पे कट करेगी और ये डाइवर्जिंग है इसलिए इसका सेकंड फोकस कहीं यहां होगा, तो ये इस तरह से। और इसको पीछे एक्सटेंड हम करेंगे तो ये कहाँ से, ये कहाँ पे हमें दिखेगी, सेकंड फोकस पे दिखेगी। और सेकंड फोकस का जो कोऑर्डिनेट है, सेकंड फोकस का जो डिस्टेंस है वो कितना होगा, 20 सेंटीमीटर। इसका मतलब इसको थोड़ा सा ऑब्जेक्ट के पीछे तक बढ़ाना है इस तरह से, क्योंकि 20 सेंटीमीटर पे उसका इंटरसेक्शन देखना चाहिए ना, ये 20 सेंटीमीटर देखना चाहिए डिस्टेंस। और हमारी ऑब्जेक्ट कितने डिस्टेंस पर है, वो है 10 सेंटीमीटर पे। और जो हमारी इमेज बनी वो यहाँ बनी, this is our image. तो ये पॉइंट ए है तो ये पॉइंट ए का इमेज है ए डैश, ठीक है। तो देखो ये है रिफ्रैक्टेड रे और ये है रिफ्रैक्टेड रे और ये रहा इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट। और इसका जो साइज है यहां से यहां तक that is ten by three M M, और ऑब्जेक्ट का जो साइज था वो था फाइव एम एम। तो इस तरह से आप ये निकाल सकते हैं कि जो इसकी इमेज बनी होगी वो इमेज कहाँ बनी होगी, इस तरह से रे डायग्राम से आप उसको समझ सकते हैं, ठीक। चलिए एक क्वेश्चन और ले लेते हैं।
तो मान लीजिए एक कन्वर्जिंग लेंस ले लेते हैं, मान लेते हैं कन्वर्जिंग लेंस है और ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, और मान लेते हैं कि यहाँ एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट का साइज वही लेते हैं, चलिए फाइव एम एम, और इसका जो फोकस है, फोकस जो है let's say that is twenty centimetre, और ये डिस्टेंस है इसको मान लेते हैं let's say sixty centimetre. और हमसे पूछा गया है कि बताइए इमेज कहाँ होगी, किस साइज की होगी, ये सारी बातें हमसे पूछी गई हैं। तो पहला क्वेश्चन हमें इमेज का एक्स कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा, तो फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा one upon V minus one upon U that equal to one upon F. One upon V हमें निकालना है, वन अपॉन you का वैल्यू है minus sixty and one upon F का वैल्यू है प्लस ट्वेंटी। तो वन अपॉन we का जो वैल्यू आएगा वो आएगा one upon twenty minus one upon sixty. Three का नीचे मल्टीप्लाई करो, थ्री का ऊपर मल्टीप्लाई करो, ऊपर आएगा थ्री माइनस वन और नीचे आएगा आपका sixty, two by sixty, V आ गया थर्टी। We कौन आ गया आपका थर्टी। We positive आया, we positive आया मतलब इमेज कैसी बनेगी, रियल, क्योंकि वी पॉजिटिव का मतलब होता है रियल इमेज और we negative का मतलब होता है वर्चुअल इमेज। तो इसकी इमेज कहीं यहाँ बनेगी, फोकस ट्वेंटी पर है, मतलब इसकी इमेज कहीं यहाँ बनेगी होगी। अब मैग्निफिकेशन चेक करते हैं, अगर मैग्निफिकेशन नेगेटिव आया तो इन्वर्टेड होगा और पॉजिटिव आया तो इरेक्ट होगा, और मॉड एम अगर लेस देन वन हुआ तो diminished and mod M greater than one तो मैग्नीफाइड। तो एम की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, एम का फॉर्मूला होता है वी बाई you, we आया हमारा प्लस थर्टी और यू का जो वैल्यू है वो है माइनस सिक्सटी, तो ये value I minus one by two. M is negative inverted and mod M less than one, mod M less than one, इसका मतलब इमेज कैसी है आपकी, डिमिनिश्ड। तो इमेज यहाँ बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी क्योंकि नेगेटिव है तो ऑब्जेक्ट ऊपर है तो इमेज इस तरह से बनेगी, और डिमिनिश्ड बनेगी मतलब ये साइज फाइव एम एम है तो ये साइज जो आएगा वो फाइव एम एम से कम आएगा, ठीक है ना। अब सुनना मेरी बात, अब मुझे ये निकालना है कि चलो साइज कितना होगा, तो ऐसा करते हैं हम, हमें ये, ये जो हमारा पॉइंट है इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट जीरो है तो इस पॉइंट का नाम बी दे देते हैं, तो इस पॉइंट का इमेज तो ये हो गया बी, बी डैश, उसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो है तो इमेज का वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा जीरो। लेकिन जो हमारा ये वाला पॉइंट है, लेकिन जो हमारा ये वाला पॉइंट है, इस पॉइंट का हमारा वाई कोऑर्डिनेट कितना है, प्लस फाइव, तो इसकी जो इमेज बनेगी उसका भी कुछ वाई कोऑर्डिनेट आएगा, और वाई कोऑर्डिनेट ऑफ इमेज का जो फॉर्मूला होता है वो होता है magnification of Y coordinate of object. Magnification Y coordinate के रेशियो को ही तो बोलते हैं। एम का वैल्यू कितना है, माइनस वन बाई टू, तो ये आया M is minus one by two and Y object is plus five, ये आया minus of two point five M M. मतलब यहाँ से यहाँ तक का जो ये डिस्टेंस होगा उसका coordinate minus two point five M M है, इसका मतलब जो ये डिस्टेंस होगा यहाँ से यहाँ तक वो कितना होगा, two point five M M, ठीक है। और v का जो वैल्यू आया वो कितना है, थर्टी सेंटीमीटर, मतलब ये जो डिस्टेंस रहा होगा यहाँ से यहाँ तक वो कितना रहा होगा, थर्टी सेंटीमीटर। और ये कैसी इमेज है, ये रियल इमेज है, ये इन्वर्टेड इमेज है, ये डिमिनिश्ड इमेज है। अब मैं इसका रे डायग्राम और बना के दिखा देता हूँ, तो इसका रे डायग्राम देखिएगा।
इसका रे डायग्राम इस तरह से है। रे डायग्राम ड्रॉ करता हूँ, कोशिश करता हूँ अच्छा ड्रॉ किया जाए। तो ये है आपका ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट से एक रे जो ऑप्टिकल सेंटर से निकली होगी वो सीधे गई होगी, और दूसरी रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आई होगी वो आफ्टर रिफ्रैक्शन सेकंड फोकस से गई होगी। तो ये रहा सेकंड फोकस और इन्होंने यहाँ इंटरसेक्ट किया, मतलब ये वाला पॉइंट ए था और ए से निकलने वाली रे रिफ्रैक्शन के बाद यहाँ इंटरसेक्ट करी तो ये हो गया ए का इमेज ए डैश, और ये पॉइंट अगर हमारा बी है तो बी का इमेज यहाँ बना होगा, बी का इमेज यहाँ बना होगा, that is B dash. तो ये था ए बी, ये हो गया आपका ए डैश बी डैश। और ये जो साइज है यहाँ से यहाँ तक, वो साइज हमने कितना लिखा वहां पे 2.5 एम एम। ठीक, तो देखिए इस तरह से हम, अ, रे डायग्राम बना के इमेज का ट्रेसिंग कर सकते हैं और खुद को बिलीव दिला सकते हैं कि, अ, खुद को थोड़ा समझा सकते हैं कि किस तरह से ये रे बनी, किस तरह से ये इमेजेस बनी होंगी रिफ्रैक्शन के बाद। ठीक, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप पढ़ें और डाउट पूछें। ठीक है।